नमस्कार, आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। चुनावी रणनीतिकार और जन सुराज के संस्थापक Prashant Kishor जी का बड़ा अटैक राजद nitish kumar पे और जेडीयू की पार्टी पर। बता दें आपको, nitish kumar पर इस बार का जोरदार हमला Prashant Kishor ने कर दिया है। उन्होंने कहा है कि nitish kumar गलतफहमी ना पालें कि पूरी भारत की जनता उन्हें प्रधानमंत्री पद का दावेदार समझ रही है। ब्रेकिंग News इस वक्त की। वैसे भी देखिए, Prashant Kishor हमेशा ही चुनावी भविष्यवाणी करते हैं और शत प्रतिशत उनकी भविष्यवाणी सच भी होती है, सब तो नहीं होती है, लेकिन हाँ कुछ बातें उनकी सही साबित होती दिखाई भी देती है। और अभी बिहार के बातों को उछाल रहे हैं, बिहार की कमियों को उछाल रहे हैं और देखिए एक अच्छे नेता माने जाते रहे हैं, युवा नेता हैं, दिलचस्पी लोग उनमें बहुत अत्यधिक दिखाते हैं तो वो आगे भी बढ़ रहे हैं। बता दें आपको, उन्होंने कहा है कि राजद और जेडीयू का कोई आधार नहीं होने वाला है। उन्होंने गठबंधन को लेकर बड़ा हमला Lalu Prasad Yadav और तेजस्वी यादव और nitish kumar पर बोल दिया है। पहले तो nitish kumar गलतफहमी ना पालें, जिस पार्टी का एक भी सांसद ना हो वो कैसे ऐसे गलतफहमी पाल सकता है कि INDIA गठबंधन में उनको तवज्जो मिलेगी या फिर चुनाव में इस बार लोकसभा चुनाव में उन्हें तवज्जो मिलेगी। nitish kumar बार-बार बैठक में ना जाकर यह भी बता रहे हैं कि उन्हें तवज्जो वो नहीं मिली थी संयोजक पद के लिए, तो उन्होंने बाद में ठुकरा दिया। बता दें आपको, चुनावी रणनीतिकार ने इसको जोड़कर भी बताया। उन्होंने कहा कि बिहार में, बिहार में जेडीयू और राजद का भले आधार है, लेकिन बाकी किसी भी राज्य में जेडीयू और राजद का कोई आधार नहीं है। यही वजह है कि उन्हें गठबंधन में तवज्जो नहीं मिलेगा। तो nitish kumar को यह सपना देखना भूल जाना चाहिए कि उन्हें पीएम पद का कैंडिडेट कोई समझे। वैसे भी मैं आपको बता दूं, पीएम पद समझे या ना समझे, एक बात जो सियासी गलियारों में चलकर आ रही है वो ये है कि nitish kumar ने संयोजक पद के लिए इसलिए मना किया क्योंकि उनको पता है कि गठबंधन धराशायी होने वाली है। ये बात चलकर आ रही है, अभी इस पर मुहर नहीं लगी कि नीतीश यही सोचकर संयोजक नहीं बने। बता दें आपको, मल्लिकार्जुन खड़गे अध्यक्ष बनाए गए हैं INDIA गठबंधन के, और mamata बनर्जी nitish kumar के संयोजक बनाए जाने से नाराज थी। दो नाम चल रहे थे, नीतीश और खड़गे। mamata ने कहा कि nitish kumar नहीं बनने चाहिए और वो नाराज होकर पार्टी में नहीं आई थी। क-, परसों जो वर्चुअल बैठक हुई थी, अखिलेश यादव नहीं आए, उद्धव ठाकरे नहीं आए, तो ये भी बहुत बड़ा इशारा था। इधर मैं आपको बता दूं, यहां पर मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम का जो चयन है वो नीतीश ने दिया था कि Congress का ही हो, Congress का ही जो है वो भी अध्यक्ष बने। तो एक तो Congress के अध्यक्ष हैं, ऊपर से वो संयोजक भी बन गए, मतलब INDIA गठबंधन के अध्यक्ष भी वो बन गए हैं मल्लिकार्जुन खड़गे। अब मैं आपको बता दूं, नीतीश से इससे इसलिए किनारा किया है, भले वो बिहार में चाचा भतीजे एक दूसरे की पीठ थपथपा रहे हैं, मतलब तेजस्वी और नीतीश पर हमला था चुनावी रणनीतिकार Prashant Kishor का कि बिहार में केवल ये एक दूसरे की पीठ थपथपा रहे हैं, मतलब इनका और कोई आधार नहीं है, कभी चाचा भतीजे का, कभी भतीजे चाचा का।
ये बहुत बड़ा अटैक है जेडीयू और nitish kumar की पार्टी और राजद पे, मतलब कि राष्ट्रीय जनता दल पे। बता दें आपको, यहाँ पर जिस तरीके से चुनावी रणनीतिकार का हमला हुआ, उन्होंने कहा कि शिक्षक भर्ती के नाम पर धांधली की जा रही है, कोई भर्ती नहीं हो रही है, बिहार में कहीं ना कहीं रोजगार नहीं है और बिहार की स्थिति खराब हो रही है। बता दें आपको, एक और बात यहाँ पर सामने चलकर आई है, यहाँ दही चूड़ा का आयोजन किया गया। मकर संक्रांति के दिन में बिहार में ऐसी मान्यता है कि दही चूड़ा उस दिन खाया जाता है और आज देखिए वहां पर दही चूड़ा का आयोजन हुआ। Lalu Prasad Yadav के घर पर यानी राबड़ी आवास में दही चूड़े प्रोग्राम का आयोजन किया गया, जिसमें नीतीश अपने आवास से पैदल ही चलकर गए हैं और दही चूड़ा वो खाते Lalu Prasad Yadav के बगल में दिखाई दिए हैं। बता दें आपको, दही चूड़े वाले दिन यानी मकर संक्रांति के दिन एक और रिवाज है कि शाम में खिचड़ी खाई जाती है ग्रह नक्षत्र उतारने के लिए। अब दही चूड़े से मिलकर एक अलग खिचड़ी पक रही है, ऐसा कहा जा रहा है। मतलब कि दही चूड़े के पार्टी में दही चूड़ा खाने के लिए भले Lalu Prasad Yadav के घर पर गए nitish kumar, लेकिन इससे अलग खिचड़ी पकेगी जो आज शाम में भी बनने वाली है। अब मैं आपको बता दूं, ये खिचड़ी इस बात पर फोकस करा रही है कि nitish kumar थे Lalu Prasad Yadav से नाराज होते रहते हैं, कभी नाराज होते रहते, कभी मान जाते हैं। और तेजस्वी यादव तो हमेशा ही कोशिश करते हैं nitish kumar नाराज ना रहें, उन्हें मनाते भी हैं और बहलाते भी हैं। केवल एक वजह से, क्योंकि Lalu Prasad Yadav को यह भ्रम है कि nitish kumar पीएम कैंडिडेट अगर बन के जाएं तो अच्छा है, बिहार की कुर्सी छोड़ दें, मतलब सीएम बनने की और उनका बेटा मुख्यमंत्री बन जाए। बता दें आपको, ये nitish kumar हैं, सब जानते हैं, ऐसा कहा जाता है। पलटू राम है लेकिन सब जानते भी हैं, बहुत तेज तरार नेता है nitish kumar. nitish kumar कभी भी अपने सीएम की कुर्सी हिलने नहीं देंगे जब तक कि वो जानेंगे कि मैं अभी सीएम बनने की कवायद हूं, मतलब चांसेस हैं मेरे। अब मैं आपको बता दूं, इंडी गठबंधन के न्योता को ठुकराना, पहले तो एक तो संयोजक नहीं बनाया जा रहा था, नाराज थे, पार्टी का बॉयकॉट किया, प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं गए, लालू से भी गुस्सा हो गए थे, फिर लालू भी इनके साथ मिल गए, फिर दोनों ही गुस्सा हो गए, इंडी गठबंधन से नाराजगी हो गई दोनों पार्टियों की। अब मैं आपको बता दूं, गठबंधन से नाराजगी तो नहीं है, यहाँ पर nitish kumar ने कहा कि जो पार्टी का महत्व है वो जमीनी स्तर पर बढ़े और मैं नहीं बनना चाहूंगा, कोई बात नहीं, मुझे दिलचस्पी नहीं है। उनको दिलचस्पी केवल सीएम की कुर्सी पर है, जैसा कि राजस्थान के मुख्यमंत्री पूर्व अशोक गहलोत कहते थे कि कुर्सी मुझे नहीं छोड़ रही है। खैर, अब मैं आपको बता दूं, पटना में जो आयोजन हुआ है इसका अलग सियासी तहलका इससे मचा हुआ है, इससे सियासी खिचड़ी पकेगी और बिहार में कुछ भी हो सकता है, ऐसा कहा जा रहा है। Lalu Prasad Yadav और देखिए जेडीयू ने भी अपने आवास पर, जेडीयू कार्यालय में भी दही चूड़ा प्रोग्राम का आयोजन किया गया और कहा गया कि BJP के कुछ नेता भी जेडीयू के प्रोग्राम में पहुंचेंगे। ऐसा नहीं है कि राजनीति में अलग है तो बिल्कुल ये कट्टरता दिखाई जाएगी कि मैं आपके आयोजन में नहीं जाऊंगा। राजनीति है, अलग-अलग विचारधारा है, लेकिन देखिए नेता एक दूसरे के घर पर जाते रहते हैं, मिलते रहते हैं। तो BJP के भी नेता कई जेडीयू के दही चूड़ा कार्यक्रम में जाने वाले हैं और गए भी होंगे। और बता दें आपको, यहां पर पटना में ये भोज का आयोजन किया गया जहां पर nitish kumar नजर आए हैं। तो महागठबंधन के घटक दलों में से कौन प्रमुख नेता आते हैं, इस पर नजर हमारी रही। और बता दें आपको, वहां BJP के कुछ नेता भी शामिल होते दिखाई दिए हैं। ये महत्व इसलिए बढ़ गया है क्योंकि जेडीयू के वरिष्ठ नेता नारायण सिंह भी अपने आवास पर भोज करते रहे हैं, लेकिन इस बार उन्होंने भोज का आयोजन नहीं किया। हालांकि जेडीयू कोटे के मंत्री रत्नेश सदा की ओर से भोज का आयोजन किया जा रहा है। मुख्यमंत्री समेत BJP के कई नेता भी उसमें शामिल होंगे। कुछ भी हो सकता है, कुछ भी बिहार में पॉसिबल है, क्योंकि पिछले साल Lalu Prasad Yadav ने दही चूड़ा मकर संक्रांति के दिन वो आयोजन नहीं रखा था। यही वजह है कि इस बार उन्होंने यह आयोजन रखा। इस पर नजर टिकी हुई है कि आखिर ये आयोजन क्यों हुआ। यानी कि बिहार में कुछ भी हो सकता है। Lalu Prasad Yadav की सभी बातों पे नीतीश बिल्कुल खरे नहीं उतरेंगे और nitish kumar अपनी अलग रणनीति बनाएंगे। गठबंधन के संयोजक नहीं हैं और अध्यक्ष नहीं हैं, और ऐसे में देखने वाली बात यहां पर यह हो जाएगी कि आखिर nitish kumar क्या करते दिखाई दे रहे हैं। बता दें आपको, ललन सिंह ने इस बीच केंद्र सरकार की नीतियों पर खूब हमला बोला, खूब जोरदार हमला बोला और कहा कि मीडिया पर अटैक किया जा रहा है, देश पर अघोषित आपातकाल लगा दिया है Modi जी ने, एजेंसियां सरकार के इशारे पर काम कर रही हैं। जाहिर सी बात है यहाँ पर केंद्र की आलोचना होगी, ये सभी गठबंधन के हिस्सेदार लोग हैं और केंद्र सरकार की नीतियों का ये करते रहेंगे। और बता दें आपको, यहाँ पर Prashant Kishor का जो बड़ा दावा है कि कुछ भी कर सकते हैं nitish kumar, इससे अलग सियासी तापमान बढ़ा हुआ दिखाई दे रहा है। और कह दिया कि जिसका कोई दल कोई सांसद ना हो वो प्रधानमंत्री अपने आप को कैसे सोच सकता है। तो नीतीश के सपने पर भी पानी फेर दिया और इधर Lalu Prasad Yadav के सपने पर भी नीतीश ने पानी फेर दिया, संयोजक नहीं बने और इधर बिहार की कुर्सी तो हिलने नहीं देंगे। आपकी जो भी राय हो इन बिहार की राजनीति को समझकर जरूर कमेंट कीजिएगा। बहुत शुक्रिया आपका।